Hello dear students, welcome to our channel Educational Goal. और हमारी जो question bank solution की जो सीरीज चल रही है इंग्लिश के लिए, उसमें आज हम note making देखेंगे। तो आपके प्रश्न बैंक में दो अनसीन पैसेज दिए हुए हैं note making के लिए। तो आज हम पहला जो अनसीन पैसेज है उसको समझेंगे और उसके बाद उसका note making बनाएंगे और किस तरह से बनाते हैं मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के अंत तक बने रहें और हमारे चैनल educationalGoal को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको इनके पी डी एफ चाहिए चाहिए तो आप हमारे telegram channel educationalGoal को ज्वाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम पैसेज समझते हैं। तो ये देखिए, ये आपका पैसेज है। ये क्वेश्चन नंबर टू इसलिए है क्योंकि ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है जो अनसीन पैसेज मैं आपको समझा चुका हूँ। अब क्वेश्चन नंबर टू ये note making के लिए है। तो देखिए जरा, destruction of forests has a major impact on the productivity of our croplands, कि वनों का विनाश ने एक बड़ा प्रभाव डाला है हमारी जो फसल वाली जो भूमि है उसकी उत्पादकता पर। यानी कि जहां हम हमारी फसल बोते हैं, तैयार करते हैं, उसका बहुत गहरा प्रभाव पड़ा है। किस वजह से? वनों के विनाश की वजह से। This happens in two ways, ये दो प्रकार से होता है। Soil erosion increases manifold and the soil literally gets washed, यानी कि अगर वन समाप्त होते हैं या पेड़ जमीन से हटा दिए जाते हैं खेत बनाने के लिए, तो जो मृदा है उसका अपरदन होता है और निश्चित रूप से जो मिट्टी है वो बह जाती है, गेट्स वाश्ड अवे, बह जाती है, leading to an accentuated cycle of floods and droughts. और इसकी वजह से बाढ़ भी आती है क्योंकि मिट्टी बह करके नदी में जाएगी और चूंकि मिट्टी बह गई है जो उपजाऊ थी, इसलिए सूखा भी रहेगा। ठीक है, देखिए, but equally important is the impact of the shortage of firewood on the productivity of croplands. लेकिन उतना ही महत्वपूर्ण प्रभाव जो जलाऊ लकड़ी की जो कमी हुई है उसका पड़ा है। किस पर पड़ा है? जो आ, खेती की जो भूमि है उसकी उत्पादन उत्पादकता पे। तो वो कैसे पड़ा है कि जलाऊ लकड़ी कम हो गई तो लोग जो फसल का जो आ, लास्ट का जो हिस्सा बच जाता है, जिसको आ, हमारे जो पालतू पशु जिसको खाते हैं, जिससे गोबर के माध्यम से लोग कंडे बनाते हैं, तो उस कंडे का भी उपयोग कर लेते हैं। देखिए इसमें आगे क्या लिखा है, when firewood becomes scarce, कि जब जलाऊ लकड़ी की कमी होती है, people begin to burn cow dung, कि लोग जो आ, गाय का जो गोबर है यानी कि कंडे, उनको जलाना स्टार्ट कर देते हैं। एंड क्रॉप वेस्ट्स, और जो फसल का जो लास्ट में भूसा जो बचता है आ, उसको भी काम में ले लेते हैं, उसको भी जलाते हैं मतलब। In many places cow dung and crop wastes are now the major sources of cooking energy. कई जगह पर तो कंडे और जो भी फसल का अपशिष्ट बचता है लास्ट में, उसको ही भोजन बनाने की के रूप ईंधन के रूप में उपयोग करते हैं। Thus slowly every part of the plant gets used and nothing goes back to the soil. इसलिए पौधे का हर हिस्सा उपयोग में ले लिया जाता है और मिट्टी के पास कुछ भी वापस नहीं जाता है। इसको आप ऐसे समझिए कि फसल जो तैयार होती है खेतों में, वो आ, मिट्टी के द्वारा जो पोषक तत्व है ग्रहण करती है फसल, और उस फसल को आ, किसान काट करके उसका जो अपशिष्ट है वो अपने पशुओं को खिला देता है, और उससे जो गोबर प्राप्त होता है उसके कंडे बनाकर वो भी वो भी हम उपयोग में ले लेते हैं। यानी कि मिट्टी के पास कुछ भी रिटर्न में वापस पोषक तत्व जाता नहीं है। इस वजह से मिट्टी क्या हो रही है, बंजर हो रही है। ये इस पैसेज का मेन जो थीम है। Over a period of time this nutrient drain affects crop productivity. इसकी वजह से जो फसल की जो उत्पादकता है उस पर गहरा प्रभाव पड़ा है। Add to this the technology of the green revolution. इसलिए हरित क्रांति की जो तकनीक है उसको अपनाइए। The technology of growing high yielding varieties on a limited diet of chemical fertilizers like nitrogen, phosphates and potash. आप सभी जानते हैं कि खेती के लिए सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन और फास्फेट और जो पोटास इस्तेमाल होते हैं ये सभी नाइट्रोजन के प्रोडक्ट हैं। The total biomass production goes up and so does the drain of the nutrients from the soil. अगर आप नाइट्रोजन, फास्फेट, पोटास इनका इस्तेमाल करते हैं तो बायोमास का प्रोडक्शन बढ़ता है और आ, उससे जो है आ, आपकी जो मिट्टी की जो उर्वरता है या पोषक तत्व है वो बनी रहती है। तो ये आपका पूरा पैसेज है और इसमें हमने देखा कि किस प्रकार जंगल समाप्त हो रहे हैं तो मिट्टी बह रही है, और जंगल समाप्त हो रहे हैं तो लोग उसमें जो फसल बो रहे हैं उस फसल का भी पूरा इस्तेमाल कर रहे हैं अंत तक।
इसलिए मिट्टी के पास कुछ भी रिटर्न नहीं हो रहा है और मिट्टी लगातार क्या हो रही है, बंजर, यानी कि हमारी जो फसल के लिए भूमि है वो बंजर होती जा रही है। ये पूरा ही पैसेज का मतलब है। अब देखिए प्रश्न क्या क्या पूछे हैं, मेक नोट्स इन पॉइंट्स, आपको पॉइंट्स में नोट्स बनाने हैं इस पैसेज से, एब्रीविएशन का भी यूज करना है और समरी भी लिखनी है। ये दो प्रश्न दिए हुए हैं। अब इसका मैं आपको note making दिखा देता हूँ। तो देखिए ये इसका note making है, इस प्रकार से बनेगा, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा और यहाँ इस तरह से दिखा देता हूँ। ये टाइटल देखिए, टाइटल हमने क्या लिया है, Destruction of forests and its consequences, यानी कि जंगलों का विनाश और उसके परिणाम। क्या परिणाम हुए, पहला हमने पॉइंट लिया है, पहली हेडिंग हमने क्या ली है कि impact on the production of croplands. ये हमने I am P T, ये हमने इम्पैक्ट ही लिखा है, लेकिन एब्रीविएशन फॉर्म में लिखा है। एब्रीविएशन आप सभी जानते हैं कि किसी भी शब्द को छोटा करने के लिए हम क्या करते हैं कि शुरू के कुछ अक्षर लेते हैं, एक लास्ट का अक्षर ले लेते हैं। एक तो ये तरीका होता है। एक हम यह कर लेते हैं कि एक शुरू का अक्षर ले लिया, एक लास्ट का ले लिया। जैसे कि डॉक्टर में डी आर लेते हैं, टीचर में टी आर लेते हैं। यहाँ हमने क्या किया है कि शुरू के तीन लेटर लिए, एक लास्ट का लिया, इम्पैक्ट है ये। तो impact on production of croplands की यानी कि जो असर किस पे पड़ता है, जो प्रोडक्टिविटी है किसकी, जमीन की, जो फसल के लिए ज़मीन है उस पर प्रभाव पड़ता है। ये हमने तीन पॉइंट बनाए हैं, ये तीन पॉइंट हमने पैसेज से ही छांटे हैं, आपको समझ समझ में भी आ जाएंगे। जैसे कि मिट्टी बह जाती है, आ, उसके बाद ये मृदा अपरदन बढ़ जाता है और बाढ़ आती है। ये पहला पॉइंट हो गया, पहली हेडिंग हो गई, पहली हेडिंग के तीन पॉइंट। फिर अगली हेडिंग है शॉर्टेज ऑफ फायरवुड, यानी कि जलाऊ लकड़ी की जो कमी हुई, इसकी वजह से क्या हुआ, लोग जो कंडे को जलाते हैं, प्रत्येक पौधे का हिस्सा उपयोग कर लिया जाता है और कुछ भी मिट्टी के पास वापस नहीं जाता है। फिर तीसरा पॉइंट है हमारा टेक्नोलॉजी ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन। तो ये तो अभी मैंने आपको बताया कि इसमें क्या क्या होता है कि आप जो है वैरायटी बढ़ा सकते हैं, केमिकल फर्टिलाइजर का उपयोग कर सकते हैं। कौन कौन से फर्टिलाइजर है ये मैंने यहाँ बता दिए। देखिए ये हमारी हेडिंग है, ये तीनों, और ये इनके पॉइंट्स हैं। तो आप हेडिंग की सीध आप एक साथ देख सकते हैं और पॉइंट्स की सीध आप यहाँ एक एक साथ देख सकते हैं। और अगर पॉइंट्स के सब पॉइंट्स बनते हैं तो वो और अंदर आपको ले जाने हैं, जैसे कि यहाँ इनकी सीध अलग है और यहाँ इनकी सीध अलग है। यही note making बनाने का सबसे बढ़िया तरीका है। तो देखिए केमिकल फर्टिलाइजर हमने बता दिए और उसके बाद हमने कौन कौन से एब्रीविएशन यूज़ करे वो बता दिया है कि इम्पैक्ट को हमने ये लिखा है, प्रोडक्शन को हमने ये लिखा है, ठीक है। और उसके बाद इसकी तीन नंबर की समरी, तो ये इसकी तीन नंबर की समरी हमने बना दी है। आप चाहे तो यही उतार सकते हैं। हमने आपको तरीका बता दिया कि note making कैसे बनाते हैं। पूरा पैसेज पढ़िए, उसमें से कुछ हेडिंग छाटिए, हेडिंग और पॉइंट मैच होने चाहिए, यानी कि हेडिंग अगर हमारी ये ये है तो इसके ये पॉइंट इससे मैच हो रहे हैं। अगर जलाऊ लकड़ी के शॉर्टेज की हम बात कर रहे हैं तो इसके ये पॉइंट इससे मैच हो रहे हैं। अगर हम ग्रीन रिवोल्यूशन टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं तो उसके ये पॉइंट इससे मैच हो रहे हैं। तो मैच होना चाहिए। एब्रीविएशन का यूज़ तो करने को बोल ही रहा है क्वेश्चन, तो हमें करना चाहिए जहाँ जहाँ हमें जरूरत लगती है।
ठीक है, अगर आपको पूरा note making अच्छे समझना है तो हमारी जो फर्स्ट सीरीज है note making की, पहला वीडियो जो बहुत पहले हम बना चुके हैं उसको आपको देखना चाहिए, और ये इसकी समरी है। तो इस तरह से मैंने पहला note making आपको समझा दिया है। मुझे लगता है कि आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। Thanks for watching this video.